Hello everyone, today we are going to start our first chapter of class 11 physics, that is physical word और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज मेरे चानल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजियो Physical word, ये चाप्टर बहुत से स्कूल में स्किप करवा दिया जाता है या फिर खुद पढ़ने को बोल दिया जाता है Because ये चाप्टर exam point of view से इतना important नहीं है और ना ही जो students competitive exams के preparation करते हैं उनके लिए important है अब आप ये सोचेंगे कि अगर ये important नहीं है तो हम इसे क्यों पढ़ेंगे Students, हमारे पास class 10th में science की एक book होती है और वो 3 parts में divide होती है physics, chemistry and biology लेकिन जब हम 11th standard में आते हैं तो यही books हमारी 3 different parts में divide हो जाती है Even physics के लिए अलग होती है chemistry के लिए अलग and biology के लिए अलग तो अब physics को बिलकुल और books से अलग कर दिया गया है तो ऐसा क्यों किया गया है यही reason की विजे से है यह chapter हमारे लिए बहुत ज़्यादा important है This chapter is only for our basics जब हमें यह basics clear नहीं होंगे तो आगे जब हम physics पढ़ेंगे तो हमें थूड़ी सी problem आ सकती है CBAC में इस chapter में से 2 या 3 marks की weightage में questions आते हैं अगर पूछा जाता है तो नहीं तो not necessary की हर बाई CBAC में इसमें questions आएंगे ही आएंगे आज हम इस chapter में जो topics cover करने वाले हैं आपको यहाँ पे screen पे दिखाई दे रहे होंगे फर्स topic is science and scientific method, second one is physics and principal thrust areas in physics, third scope of physics, fourth one is physics and technology, number five is fundamental forces in nature and sixth one is conservation laws in nature अब हम इस वीडियो में starting के दो topics को cover up करने वाले हैं science and scientific methods, physics and principal thrust areas in physics सबसे पहला जो topic हमारा है science and scientific method, हम सबसे पहले तो यह कि what is science, science क्या है, क्यों हम इसे पढ़ते हैं, word हमने बहुत पहले से सुना होता है बट exactly meaning हमें last time तक भी कई बार नहीं बता होता है बहुत जब हम बच्पन में छोटे होते हैं तब से हमारे माइंड में बहुत सारे questions आते हैं उन questions में कुछ के answers तो हमें उसी time पे हमारे parents से मिल जाता है और कुछ questions के answers जब हम बड़े होते हैं और study continue करते हैं तो उस time पे हमें उन questions के answer मिल जाते हैं यह questions basically nature से related हैं मैं उनकी बात कर यहां पे आपको कुछ questions दिखाई देरे होंगे like light and thundering we can walk on rough surface but slight on smooth surface मतलब जब हम rough surface पे चलते हैं तो बहुत easily walk कर सकते हैं लेकिन smooth surface पे हम बहुत बार slip कर जाते हैं या फिर stars की twinkling मतलब stars हमें दिन में दिखाई नहीं देते और rainbow after rain मतलब बारिश के बाद ही rainbow क्यों बनता है पहले क्यों नहीं बन सकता है तो यह बहुत साह basic questions हैं जो daily day to day life में हम लोग observe करते हैं लेकिन जब हमारे mind में या हमारा mind जब इनके पीछे का reason मांगने लग जाएगी ऐसा क्यों होता है तब word आता है हमारे साइंस और यह क्यूं होता है या फिर किस वजय से होता है तो फिर हम इन चीजों के पीछे का reason जानने के बीछे knew क्यों हो रहा है I know आप सबको बिना बोर्ड के थोड़ी प्रॉब्लम हो रही होगी तो इसलिए इस वीडियो में जितना भी कुछ मैं आपको पढ़ाऊंगी उन सबके नोट्स की पीडियाफ आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी अब साइंस में अब किया फैक्ट्स दिये तो हमने उस पूरी स्टडी को एक पर्टिकुलर नाम दे दिया ताट इस साइंस तो साइंस इट इस सिस्टेमेटिक और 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 ओर्गनाइज नॉलेश तो अंडरस्टैंड नेचर और नेचुरल फिनॉमिन इन डेटेल्स साइंस वर्ड एक करेंगे देन साइंटिफिक मेथड तो स्टडी नेचर देरा सेवरल इंटरकनेक्टिव स्टेप्स आर इन्वालध इस सेप्सार क्लेक्टिव ली कॉल साइंटिफिक मैथड जब हम मैथड की बात करते हैं तो इट मींस कि कि किसी चीज को पुरे ऑर्गनाइज वे में और अगर वो गलत लगे तो उसको reject करके फिर दुबारा से restart करना अब जब हम scientific methods बढ़ते हैं तो उसमें हमारे पास six methods आते हैं first इन्हें हम methods ने steps भी बोल सकते हैं तो सबसे पहला आता है systematic observation second one is controlled experiments, third is qualitative and quantitative reasoning, number fourth mathematical model, number five predictions and number six is verification application, now first is systematic observation, it means that if you have observed it or noticed it because until we do not observe it, we will not try to know about it, so first is systematic observation, then when we observe something, then our mind is the reason behind it, so the second step is our control experiment ये सारी चीज़े हैं हम लोग एक example के थूए explain करेंगे आप सब ने बहुत ही basic सा एक example बहुत time से पहले ही सुना होता है कि apple tree से एक apple का गिरना ये सबसे पहले सर आइसेक न्यूटर ने observe कि ऐसा क्यों हुआ कि वो चीज़ नीचे ही आई उपर क्यों नहीं रह गई तो उन्होंने सबसे पहला जो step था उनका उन्होंने observe किया सेकिंड जब उन्होंने ये चीज़ observe करी तो उसके बाद में उनके माइंड में आया कि अब इसके पीछे का रीजन क्या हो सकता है तो इस चीज़ को टेस्ट करने के लिए वो इस सारी चीज़ों को लाब तक ले गए लाब में उन्होंने experiment किया experiment in that way कि उन्होंने ये चीज़ देखी कि अगर सिर्फ उपर से नीचे कोई fruit है या फिर ऐसी कोई lightweight चीज़ ही आ रही है या फिर किसी चीज़ का देखा है अग इसका मतलब होता है कि किसी चीज़ को एक फॉर्मले के साथ में define करना यह बताना कि अगर हमने कोई theory करी है तो वो किस फॉर्मले पर बेस थी या किस तरीके से हमने उसको define क्योंकि physics without formula is incomplete यह दोनों formulas हमने class 10 में पढ़े होते हैं f is equal to ma here f is force and mass is acceleration and equation of motion three equation of motion होती है जो हमें newton से मिली थी यह सब हमने पढ़ी होती है तो एक basically हमने जब इसे numerical form में या number के form में पढ़ा तो हमारे पास word आया mathematical model इसके बाद में उन्होंने यह चीज़ देखी कि कि क्या यह चीज़े सिर lab तक limited है या फिर nature में भी अगर हम सारे experiments को करके देखते हैं तो क्या यह possible होता है तो हमारे पास prediction word आता है prediction का मतलब होता है कि जो experiments करें क्या वो सारे ठीक थे क्या वो हर चीज को लेकर ठीक थे या फिर उनमें कुछ गलतिया थी उसके बाद में next step आता आपका verification तो जो चीज हो गई जो experiments हमें मिले या जो observations हमने ली उसके basis पे हमने जो facts and theories दी क्या वो हमारे लिए पूरी proper way में ठीक थी क्या उनमें कोई कमी नहीं रह गई थी तो यह सारे questions को mind में setup करने के बाद में एक particular formula या किसी law को full and final किया जाता है कि yes अब यह इसे पढ़ा जा सकता है और इस theory को हम आगे भी दे सकते हैं as I told you earlier science is ever dynamic not static it means कि science में कुछ भी fix नहीं होता है facts and observation की basis पे चीज़े बदलती रहती हैं but science में एक मज़े की बात यह है कि अगर कोई experiment किसी scientist ने किया है और अगर वो उसमें fail भी हो जाते हैं तो भी हम उस study को करते हैं क्यूंकि अगर हम उस study को करते है तो वो same mistakes next experiment में repeat नहीं होती और गुरु चानक्ये ने भी ये बात बोली है कि हर गलती से हमें दूसरों की गलती से specially सीखना चाहिए क्योंकि हर experiment खुद पे करें इत्ती बड़ी like तो हमारी नहीं होती अब हमारा second topic है physics and two principal thrust area in physics अब यहाँ पे thrust area का मतलब होता है बहुती major areas य जिसके उपर बहुत ज्यादा जोर दिया जाता है कि basically इन ही के बारे में हम पढ़ने वाले हैं तो science अब आपने ये 10th में पढ़ा था कि biology and physical science दो पार्ट्स में डिवाइड है chemistry and physics basically science हमारी 3 पार्ट्स में डिवाइड हो गई biology, chemistry and physics biology means behavior of living things जिसमें हम living things की study करते हैं like human body and physical science मे दो पार्ट्स आते हैं chemistry and physics इसमें chemistry में हम substances, structures इन सब के बारे में पढ़ते हैं for example, atoms and molecules then physics इसमें हम study करते हैं motion से related चीज़े time या फिर energy इसमें example है आपका time, motion, etc. physics as I told you, physics एक Greek word है, जिसका meaning होता है nature, Greek word fuses से हमें physics word मिला है, अब हमारा CBSE में इसमें one marker question आता है, two principal thrust area, तो इसमें आपका first area आता है unification and second one is reductionism, दोनों areas के नाम या फिर इनकी explanation आपकी CBSE में बहुत बार पूछी जा सकती है, तो आप please इसको अच्छे से पढ़िएगा, इसके notes आपको PDF में मिल जाएंगे, unification का मतलब होता है, कोई ऐसी study या फिर बहुत सारी different different चीज़ों को एक particular law से define करना, क्योंकि जितने कम laws होंगे हमारे लिए burden उतना कम होगा, अगर ज्यादा laws, ज्यादा formulas आते हैं, तो हमें उतने ज्यादा पढ़ने पढ़ेंगे, लेकिन जब हमारे पास एक limited material होता है पढ़ने के लिए, तो हम उसमें interest भी लेते हैं और हमें वो चीज़ clear भी हो जाती है, इसलिए unification का मतलब होता है बहुत सारे incidents को एक particular law से define करना, और reductionism का मतलब होता है एक particular complex problem, complex problem it means कि कोई बहुत ही difficult सी चीज़ है या फिर कुछ बहुत सारी चीज़े हैसी होती है, जो हमारे लिए difficult होती हैं तो उन्हें हम एक बार में नहीं समझ सकते, तो हमारा best way होता है कि उन चीज़ों को break कर करके पढ़ना, अब जैसे अगर हमें ABCD नहीं आएगी तो हम sentence बनाना नहीं सीख सकते, तो sentence एक complex thing हो गई, तो वो सीखने के लिए सबसे पहले हमें ABCD सीखने होती है, इन डिटेल अभी हम पढ़ेंगे unification and reductionism, unification, bookish language में unification is the act of unifying different laws, valid for different phenomena into a single theory that explain all the different phenomena, it means बहुत सारी theories के लिए एक particular single law देना, जिससे वो सारी चीज़े explain होती है, for example, here you can see two masses, M1 and M2, R is the radius which is the distance between them, so यहाँ पर हमारे पास एक formula आता है, F is equal to G, M1, M2 and upon R square, second thing आती है हमारे पास, earth revolves around the sun, यह हमने बहुत टाइम पहले से सुनना होता है, even 9-10 से भी पहले हम यह चीज़े सुन लेता है, और हमें पता होता है कि जो earth है, वो revolve करती है around the sun, तो यह सारी चीज़ें, इसके अलावाद जितनी भी satellites हैं, stars, moon हैं, जितने भी stars हैं, moon हैं, orbits हैं, तो यह सारी चीज़ें, यह प्लानेट से यह आपस में टकराते नहीं हैं, और रोटेट भी करते हैं, तो अपने axis पे रोटेट करते हैं, तो ऐसा क्यों होता है, तो यह दोनों तीनों चीज़ें जितने भी बातें मैंने बोली, इन सब को define करने के लिए, हमें एक law मिला हुआ है, universal law of gravitation, यह law भी Sir Isaac Newton ने ही हमें दिया था, तो इसमें आपने देखा, कि इतने सारी situations को explain करने के लिए, एक law हम पढ़ते हैं, इसे कहते हैं, unification, second one is reductionism, reductionism में क्या होता है, it is the effort to solve a complex problems, by breaking it into simpler parts, it is considered to be the heart of the physics, it means कि एक proper कोई बड़ी सी problem है, और उसको अपने parts में break किया, और उसके बारे में पढ़ना चार्ट किया, इसका example है, हम सबने atoms, subatomic, particles, elements, ये सारे words सुने हुए होते हैं, लेकिन अगर हम बोले universe, तो हमारे लिए वो term एकदम नहीं हो जाएगी, बट अगर हम पहले particles, elements, फिर atoms, उनसे भी छोटी units, subatomic, जब हम step by step एक एक चीज़ को पढ़ते हैं, तो हमें ये चीज़ें clear हो जाती हैं, उसके अलावा example है, the temperature of the gas is reduced to nothing beyond the average kinetic energy of its molecules in a motion, तो students, इस वीडियो में हमने physical world में दो topics को cover up किया है, फिस्ट वर्ड में साइन्स और साइन्टिफिक मेथर्ड और सेकिंड वान इस फिजिक्स और फिजिक्स अगर हम प्यार से और अंडरस्टेंडिंग के साथ पढ़ते हैं, तो फिजिक्स से easy और प्यारा subject आपको और कोई नहीं लग सकता, अब next वीडियो में हम बाकी के units को cover करेंगे, I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो, Thanks for watching and stay tuned with our channel for watching more videos.